दोस्तों, Shah Rukh Khan ने एक बार फिर से इंटरनेशनल मंच में इंडिया का नाम रोशन कर दिया। भाई साहब, यहाँ पे ऑस्कर से भी बड़ा सम्मान किंग खान को दिया गया। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका Shah Rukh Khan के एक और बिग अचीवमेंट के अपडेट के एपिसोड में। बेसिकली गाइस, एक महीने पहले ही हमने आपको Locarno Film Festival में क्या होने वाला है, Shah Rukh Khan को कौन सा अचीवमेंट, कौन सा अवार्ड दिया जाने वाला है, उसकी बात दोस्तों बता दी थी। तो कुछ लोगों ने सोचा कि होगा कोई अवार्ड, लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग आपको उस अवार्ड के महत्व बताएंगे और Shah Rukh Khan ने दोस्तों आखिर क्या बोला है वहाँ पे जब उनको अवार्ड मिला गया, वो भी दोस्तों हम लोग आपको बताएंगे। वहीं गाइस, इसके अलावा यहाँ पे ये ऑस्कर आखिर मतलब ये ऑस्कर से कितना बड़ा है इसके बारे में बात करेंगे। तो भाई कीजिए लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दरअसल गाइस देखो, बात ऐसी है कि Shah Rukh Khan न केवल इंडिया के बल्कि दोस्तों दुनिया के सबसे पॉपुलर, आप लोग के ये कह सकते हो कि सबसे टैलेंटेड सुपरस्टार और एक्टर में से एक हैं। उनको न जाने कई जगह गाइस कह सकते हैं कि सिनेमा में योगदान के लिए बहुत सारे अवार्ड दिए गए हैं। फ्रांस में भी, इवन में भी मेरे ख्याल से दोस्तों, और भी कई कंट्रीज़ में जो, जो, जो गाइस सबसे बड़े जो अवार्ड्स हैं वो उनको दिए गए हैं। लेकिन अभी स्विट्ज़रलैंड के Locarno Film Festival में दोस्तों उनको जो अवार्ड दिया गया, अगर हम लोग उनका नाम आपको बताएं तो वो है पार्डो आला कैरियर अवार्ड। और ये गाइस कह सकते हैं कि सबसे बड़ा सिनेमा जगत में दिया जाने वाला अवार्ड है, जो कि ऑस्कर से भी पहले से चल रहा है। सन 1946 से दोस्तों इस फिल्म फेस्टिवल को चलाया जा रहा है, जहां पे कह सकते हैं कि बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त दुनिया भर की मूवीज़ को दोस्तों दिखाया जाता है और सबसे बड़े पर्दे में, और मे भी लाख लोग एक साथ उन मूवीज़ को देख सकते हैं, जो कि गाइस अपने आप में एक रिकॉर्ड है। और कहीं ना कहीं इसी जो गाइस अवार्ड फंक्शन है, इसी फिल्म फेस्टिवल में Shah Rukh Khan गए थे। 7 अगस्त से ही इस फेस्टिवल की दोस्तों शुरुआत हो गई है और कल Shah Rukh Khan को दोस्तों ये अवार्ड दिया गया। Shah Rukh Khan कह सकते हैं कि अपने सेंसर ह्यूमर के लिए जाने जाते हैं और कल गाइस उन्होंने आ, मतलब जब अवार्ड लिया तो काफ़ी मस्ती के अंदाज में वो दिखे और उन्होंने कह सकते हैं कि शुक्रिया अदा किया दुनिया भर के अपने फैंस का। और भी कई दोस्तों उन्होंने बातें की। आपको अगर उस वीडियो को देखना है तो आप, मैं कमेंट में लिंक दे दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप लोग देख सकते हो। लेकिन गाइस यहाँ पे आ, ये जो पुरस्कार है ये आखिर किसको दिया जाता है, अगर मैं आपको बताऊँ तो ये पुरस्कार उन लोगों को दिया जाता है जो अपने क्रिएटिव कामों से सिनेमा को नई पहचान देते हैं। और यहाँ पे दोस्तों अगर हम लोग जो फेस्टिवल के क्रिएटिव डायरेक्टर हैं जियोना ए नज़ारो ने जो बात कही है वो अगर आपको दोस्तों बताएं पढ़ के, तो उन्होंने दोस्तों कहा है कि इंडियन सिनेमा में Shah Rukh Khan के योगदान का कोई मुकाबला नहीं हो सकता, नथिंग। इवन जितने भी स्टार्स हैं वो उनके आगे बौने हैं। इवन वर्ल्ड सिनेमा में भी उन्होंने बहुत अच्छा मतलब छाप डाला है। गाइज उन्होंने आगे कहा, Shah Rukh Khan वाकई एक किंग है जिन्होंने अपने फैंस से कभी नाता नहीं तोड़ा। आपने देखा कि कैसे 2023 से पहले Shah Rukh Khan का करियर बिल्कुल ही डाउन चल रहा था। यहाँ पे हेटर्स तो ये भी कह रहे थे कि Shah Rukh Khan को अब रिटायरमेंट लेना चाहिए और उनको मूवीज़ नहीं करनी चाहिए। लेकिन गाइस Shah Rukh Khan ने कई इंटरव्यू में ये बात कही है कि मैं बिना मूवीज़ के, बिना सिनेमा के नहीं जी सकता। और कहीं ना कहीं दोस्तों उन्होंने ख़तरनाक तरीके की वापसी की। ये वापसी जो दुनिया है वो याद रखेगा, क्योंकि गाइज़ एक साल में तीन मूवी का ब्लॉकबस्टर होना, उनमें से दो मूवी का थाउजेंड करोड़ में जाना और दो मूवी का फोर हंड्रेड करोड़ जंग गाइज चार सौ करोड़ का ओवरसीज में कलेक्शन करना, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। और गाइज़ यहाँ पे कह सकते हैं कि उन्होंने ये बात भी कही कि Shah Rukh Khan आ, हमेशा बेहतर करने के लिए खुद को गाइज़ चैलेंज देते रहते हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे ये जो फेस्टिवल है इसमें Shah Rukh Khan ने चार चांद लगा दिया। और अगर आप लोग उनके लुक की बात करते हो तो काफ़ी डैशिंग लग रहे हैं। अभी कुछ लोग Shah Rukh Khan के इस लुक को देखने के बाद किंग मूवी से भी कंपैरिजन करेंगे, मतलब किंग किंग मूवी में Shah Rukh Khan का लुक ऐसा होगा, ऐसा वो सोच रहे हैं। हालांकि इसके ऊपर से भी पर्दा उठ चुका है कि Shah Rukh Khan जहाँ इस किंग मूवी की शूटिंग नवंबर से ही शुरू करेंगे। अब इन बीते दो तीन महीने Shah Rukh Khan क्या करने वाले हैं वो हमें भी नहीं पता, क्या पता चुपचाप से कोई दूसरी मूवी की शूटिंग चल गई हो। हालांकि Shah Rukh Khan की बड़ी मूवीज़ के दोस्तों अपडेट तो कहीं ना कहीं से कोई ना कोई तो निकाल के दे ही देता है, तो इसलिए आप लोग किंग मूवी का ही इंतज़ार कीजिए। और गाइस Shah Rukh Khan के इस जो गाइस उनको अचीवमेंट दिया गया है इसमें आपका क्या सोचना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। बाकी दोस्तों मैं अगर आपको बताऊं तो उनके अलावा जैन कैम्पियन, अल्फोंसो कुआरो और आयरिन जैकब को भी सम्मानित किया गया था गाइस इस फिल्म फेस्टिवल में। तो कहीं ना कहीं इंडिया को रिप्रेजेंट करना Shah Rukh Khan गाइस कह सकते हैं कि अक्सर करते हुए आए हैं। और स्विट्ज़रलैंड के लोकार्नो में Shah Rukh Khan ने इंडिया का नाम रोशन कर दिया इवन वर्ल्ड सिनेमा में। क्या कहना है दोस्तों आपका इसमें बताना ज़रूर। और हेटर्स का क्या होगा भाई आगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।